नमस्कार आप देख रहे हैं रेवाडी अपडेट और आज दिन भर की खबरों की बात करें तो सबसे पहले बात क्रोना अपडेट की आज जिले में 110 नई पोजिटिव केस सामने आये हैं जबकि 123 मरीज सुष्थ हुए हैं और आज एक और क्रोना पोजिटिव मरीज ने अपन जान गवादी जिले में अभी तक 2464 सेंपल्स लिए गए हैं इनमें से 4008 नागरिक COVID-19 पोजिटिव पाई जा चुके हैं जबकि 3523 नागरिक अब तक सुष्थ हो चुके हैं जबकि 26 नागरिकों ने अब तक अपनी जान गवादी हैं जिले में फिलाल 469 एक्टिव मरीज है इनमें से 31 विविन अस्पतालों में 57 जिला COVID-19 केर सेंटर में एडमिट हैं जबकि 371 मरीज होम आईसलेट किये गए हैं जिले में जो आज 110 नए पोजिटिव मरीज सामने आए हैं इनमें से 38 रिवाडी सहर से 16 धरुडा, 77 बास वैबावल, 55 सुठाना वैकुंड, 4 सालावा तीन कोसली, दो दो पदियावास, मालपुरा, बेरलिकला, जलालपूर और एकिक मरीज, चांदनवास, बनीपूर, बिहारीपूर, भोका, चांदपूर किढानी, गोकलपूर, जैदपूर, जाबूआ, खंडोडा, खरखडा, कुराड, लालपूर, लोहाना, सानवास, सेख पूर, सिकारपूर, सुधराना, वै, बिसोवा से संबंदित है, इसके साथ ही जो 123 मरीज स्वस्त हुए है, उनमें से 60 रेवाडी सहर से, 23 धरवडा से, 16 बावल से, 55 खोल वै, कोसली, 3 गुगोड, 2 दो बालधनकला, गोलिया का, और 11 मरीज, जैतरवास, जोनावास, करनाव पहलादपूर, आसलवास, पालावास, सेखपूर, सिकारपूर से संबंदित है, वहीं आज क्रोना वाइरिस की रोक्ताम को लेकर, जिलाधीश यसिंदर सिंग ने अधिकारियों के साथ बैठकी, और स्वास्त वाग को निर्देश दिये, कि होटल ढबो पर कारे करने वाले और मुसासी, एमटेक, एयर, एफ, मिच, OCCL, आधी कंपनिया ऐसी है, जिनमें 50 से ज्यादा केस सामने आ चुके हैं, इसके साथ ही जिलाधीश यसिंदर सिंग ने कहा है, कि सक्टर 18 गल्स कोलीज में डेडिकेटिड कोविट सेंटर बनाया हुआ है, कोलीज में सिंग की छमता है, लेकिन फिर भी वहां 500 से कम सैंपल्स लिये जा रहे हैं, जिलाधीश ने कहा है कि स्वास्त विबाग अपनी कार्या परणाले में तेजी लाए और ज्यादा सी ज्यादा लोगों के सैंपल्स ले, वही अगली खबर रिवाडी सहर में बे सारा घूम रहे पसोगों को लेकर हैं, जिलाधीश एशिंदर सिंग ने बे सारा पसोग की वव्यवस्ता करने के लिए आज एक बार फिर बेठक की और सक्थ लहजे में संबंधित अधिकारियों को बे सारा पसोग के लिए उचित वयवस्ता करने के निर्देश दिये। जिलाधीस ने कहा कि अगर बे सारा पसू के वज़े से कोई हासा होता है तो संबंदित एजंसी और नगरपरिशद नगरपालिका के ईयो और सचीव के खिलाफ केश दर्च कराये जाएगा नगरपरिशद ने बैठक में बताया कि उन्होंने अब तक 450 गाय और गोवन्स को पकड़ कर गोसाला पहुचाया है जिस पर जिलाधीस ने कहा कि उससे ज़्यादा पसू अब भी सहर की सडक पर घूम रहे हैं आज हुई बैठक में अधिकारियों के साथ साथ गोसेवा से जुड़े लोग भी सामिल हुए जिन्होंने कहा कि पावटी, टीट, पाली, वेगोश्रा में पंचायद के पास काफी जमीन हैं जहां गोसालाएं बनाई जा सकती है जिसमें सहर और गाउं दोनों जगय के लोगों को छूट दी जाए कि वो अपनी मर्जी से गोवनसो को गोसाला में उचा सके जिला एवं सत्र नयायधीस ने कानून जागुर्ता मोबाइल वैन को दिखाई हरी जंडी हरियाना राज्य विदिक सेवा प्राधिकन के निर्देशन में गिरामिन छेत्र में लोगों क कानून के परती जागुर्त करने के लिए मोबाइल वैन चलाई जा रही है जिसे नयायलेक परिशर रेवाडी से जिला एवं सत्र नयायधीस दिनेश कुमार मितल ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया आपको बता दे कि जागुर्ता मोबाइल वैन के माध्यन से समाज के हर जरुत मंदों को प्राधिकरन से मुफ्त कानूनी सेवाओ, नाल सा योजनाओ, मोलिक कर्तव्यों, कानून वैनियोमों के परती जागुरु किया जाएगा पानी कर्यक्षन के बिल भरने पर छूट 31 अक्टूबर तक बढ़ाई जन सुवा सुवाग ने पेजला पूर्ती के पैंडेंग बिलों को भरने के लिए 25 परतिसत की छूट दिया है और ये छूट अब 31 अक्टूबर तक बढ़ा दी गई है विवाग का कहना है कि जन लोगों के बिल बकाया है वो 31 अक्टूबर तक बिल जमा करके 25 परतिसत छूट का लाब उठा सकते हैं कैबिनेट मंत्री डुक्टर बनवारी लाल ने आज अपने निवास थान बावल में लोगों की समस्या सुनते हुए अधिकारियों को उन्हें सिर्ग निप्टाने के निड़ेश दिये मंत्री ने लोगों से दो गज की दूरी और मास्क लगाय जाने की अपील भी की इस सचीवाले पोर्टल के माध्यम से डीसी ने सुनी सिकायते जिलादीश एसिंदर सिंग ने इस सचीवाले पोर्टल के माध्यम से आज समस्या सुनी जहां सहर के विकास नगर निवासी विवेक ने गड़ी बोलनी रोड, महंदर गड रोड, बाई पास पर स्ट्वीट लाइट नहीं जलने और कंकर वाले जहूड की समस्या उठाई जिस पर जिलादीश ने समस्या का जल्द समाधान करने का आस्वा संदिया दस्वी में पर्थम आने वाली छात्रा को विदायक चिरंजी राव ने घर कोंच कर किया समानित रेवाडी विदायक चिरंजी राव ने आज गाउं कालू आस पोंच कर हर्याना बोड की दसवी कक्षा में जिले में पर्थमस्तान पर आई भूमिका यादव को समानित किया और गिरामिनव की समस्या सुनी विदायक ने भूमिका यादव को समानित करते हुए का कि बड़े गरू की बात है कि आज के समय में हमारी बहन बेटिया हर छेत्र में आगे बढ़ रही है चिरंजी राव ने इसके साथ ही देश की अर्थवस्ता और बेरोजगारी के मुदे पर बीजेपी सरकार पर निसाना भी सादा एटियम बदल कर ठगी करने वाला आरोपी गिरफतार धावड़ा में कमपनी करमचारी का एटियम कारड बदल कर ठगी करने के मामले में CIA 2 की टीम ने जिला नू के गाउं सिरोली निवासी तारिफ को गिरफतार किया है जिसके पास एक कार भी बरामद की गई है आरोपी को पुलिस ने कोट में पेश कर दो दिन का पुलिस रिमान लिया है ताकि असके दो साथियों तक पहुचा जा सके और जो ठगी के पैसे है उसकी बरामद की जा सके इसके साथ ही बीती रात सहर के महरवाड़ा में एक यूवक ने हवाई फाइरिंग कर दी और मोके से फरार हो गया पुलिस ने सिकायत के अधार पर केश दर्जकर आरोपी की तला सुरू कर दी है इस घटना से मोले में दैसत का महौल है फाइरिंग के वज़े आपसी जगडा बताई जा रही है